ठीक है ना। तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। ये जो अपना लेक्चर है यह है हमारा FCI technical assistant grade third के लिए। इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं क्या क्या, इसके अंदर हम पढ़ेंगे एग्रीकल्चर, इसके अंदर हम पढ़ेंगे BOTANY और इसके अंदर हम पढ़ेंगे जूलॉजी, है ना। तीनों जो है अपना मेंस के लिए कंप्लीट एग्रीकल्चर, BOTANY और जूलॉजी पढ़ने वाले हैं। हम पहले एक बार सिलेबस देख लेते हैं कि एग्रीकल्चर में अंदर हमको क्या पढ़ना है, BOTANY के अंदर हमको क्या पढ़ना है और जूलॉजी के अंदर हमको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है ना। हम एक बार वो सिलेबस देख लेते हैं, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये देखो आप यहाँ पर सिलेबस देखिए, तो आप सिलेबस देखोगे एग्रीकल्चर, BOTANY, जूलॉजी, ठीक है ना। एग्रीकल्चर, BOTANY और जूलॉजी का, ठीक है। एग्रीकल्चर के अंदर हमको पढ़ना है, है ना, statistics of the Indian agriculture, जिसके अंदर सीरियल और पल्सेस क्रॉप्स होती है, ठीक है। एंटोमोलॉजी पढ़ना है, एलिमेंट्री एंटोमोलॉजी पढ़ना है, प्लांट पैथोलॉजी पढ़ना है, प्लांट प्रोटेक्शन इक्विपमेंट जो होते हैं, और एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स पढ़ना है। ये सारे सब्जेक्ट अपने को पढ़ना है, ठीक है। क्या क्या पढ़ना है एग्रीकल्चर के अंदर, देखो एग्रीकल्चर के अंदर cereal and pulses, elementary entomology, plant protection, agriculture economics, ये हमको पढ़ना है। बायोलॉजी के अंदर, BOTANY के अंदर हमको क्या क्या पढ़ना है, पहले देख लो एक बार सिलेबस। सेल बायोलॉजी पढ़ना है, टिश्यू पढ़ना है, ऑर्गन पढ़ना है, ऑर्गन सिस्टम पढ़ना है, ठीक है ना। इसके बाद जेनेटिक्स पढ़ना है, प्लांट क्लासिफिकेशन, diversity, इकोलॉजी पढ़ना है हमको, लाइफ प्रोसेस पढ़ना है, ठीक है, जैसे photosynthesis, respiration, circulation, movement etcetera, और बेसिक्स ऑफ बायोकेमिस्ट्री, ये सारे टॉपिक पढ़ना हमको BOTANY के अंदर, ठीक है। अब हमको जूलॉजी में क्या क्या पढ़ना है, जूलॉजी में हमको पढ़ना है एनिमल सेल क्या होती है, एनिमल टिश्यू के बारे में पढ़ना है, ऑर्गन सिस्टम। देखो ऑर्गन सिस्टम एक डिटेल टॉपिक है, ऑर्गन सिस्टम बोल दिया ना। अब अब, अब यहाँ पर हमको क्या क्या पढ़ना पड़ेगी, अब हमको यहाँ पर डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ना पड़ेगी, है ना, ठीक है। सारे सिस्टम हमको पढ़ना पड़ेगी, डाइजेस्ट सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, एंडोक्राइन है, नर्वस सिस्टम है, जितने भी हमारे है ना ऑर्गन सिस्टम होते हैं शरीर के अंदर, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, सारे सिस्टम हमको पढ़ना है। फिर हमको फिर से जेनेटिक्स पढ़ना है, हेरिडिटी एंड वेरिएशन, ठीक है, एनिमल क्लासिफिकेशन पढ़ना है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म पढ़ना है, इंसेक्ट क्या है और रोडेंट्स क्या है, ये सारे सिलेबस हमको पढ़ना है। ये तो हो गया हमारा सिलेबस, ठीक है। चलिए आज जो हमारा टॉपिक है वो स्टार्ट है ना, आज हम पढ़ने वाले हैं पर्टिकुलरली BOTANY से, है ना। कहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, एग्रीकल्चर का सिलेबस इजी है, हम पहले बायो से स्टार्ट करेंगे ना। और बायो के अंदर जो सिलेबस है, ठीक है, पहले प्लांट का पोर्शन पढ़ेंगे अपन, ठीक है। प्लांट के अंदर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है diversity, वो भी आपको मैंने सिलेबस में बताया कि प्लांट diversity हमको पढ़ना है, प्लांट क्लासिफिकेशन। इसको समझना बहुत ही ईजी टॉपिक है। और यहाँ से जो भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में वो कभी भी है ना, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप देखते होंगे नोमेनक्लेचर क्या है, क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमी, है ना, किंगडम, इसके बाद है ना सारी चीज़ें यहाँ से एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। कोई सा भी एग्जाम हो, इस टॉपिक से हमेशा एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है टैक्सोनॉमी। क्या है? टैक्सोनॉमी, है ना। diversity के अंदर क्या पढ़ने वाले हैं हमको? टैक्सोनॉमी, ठीक है। हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर। टैक्सोनॉमी को हिंदी में कहते हैं, टैक्सोनॉमी को हिंदी में क्या बोला जाता है? वर्गीकरण विज्ञान, ठीक है। टैक्सोनॉमी को हिंदी में बोलते हैं वर्गीकरण विज्ञान, ठीक है ना। अब ये टैक्सोनॉमी या वर्गीकरण विज्ञान जो होता है, क्या होता है? टैक देखो, टैक्सोनॉमी जो वर्ड जो होता है ये दो वर्ड्सों में मिलकर बना है। एक होता है टैक्सस, एक होता है टैक्सस जिसका मतलब होता है अरेंजमेंट करना, और एक होता है नोमस जिसका मतलब होता है लो। मतलब हमको अरेंजमेंट संबंधी कुछ नियमों के बारे में यहाँ पर पढ़ना पड़ेगी। किसके बारे में? अरेंजमेंट मतलब एक प्रकार से व्यवस्था जमाना, एक प्रकार से क्या करना, अरेंजमेंट करना। किसका? कि जो भी प्लांट होंगे, एनिमल होते हैं, ठीक है, उन सबकी क्या करना, अरेंजमेंट करना, उनको व्यवस्थित तरीके से हमको जमाना कि अच्छा प्लांट है तो प्लांट कौन सा, ब्रायोफाइट है, टेरिडोफाइट है, एल्गी है, जिम्नोस्पर्म है। अगर एनिमल सेल है तो एनिमल सेल कौन सी है, प्रो है ना, पोरीफेरा में आएगा, प्रोटोजोआ में आएगा, सिलेंटेटा में, वर्टिब्रेट्स में, इनवर्टिब्रेट्स में, किस में आने वाली है। तो इस प्रकार से व्यवस्थित तरीके से हमको अरेंजमेंट करना, उसे हम क्या कहते हैं, टैक्सोनॉमी या वर्गीकरण विज्ञान कहते हैं। या फिर इसकी डेफिनेशन आपसे अगर कभी एग्जाम में पूछी जाए कि क्लासिफिकेशन के अंदर, वर्गीकरण में जब हम प्लांट का या एनिमल का किसी का भी क्लासिफिकेशन करते हैं, वर्गीकरण करते हैं, तो वर्गीकरण में जो भी प्रिंसिपल और प्रोसीजर यूज किए जाते हैं, ठीक है, जो भी विधियां और जो भी सिद्धांत उपयोग किए जाते हैं, जो भी प्रिंसिपल और प्रोसीजर यूज किए जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें बोला जाता है टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी क्या होता है? Study of various principle and procedure used in classification, कि वर्गीकरण के अंदर जो विधियां और सिद्धांत उपयोग किए जाते हैं उसे क्या बोलते हैं हम, टैक्सोनॉमी कहते हैं। बात समझ में आ रही है आपको? टैक्सोनॉमी का सीधा सीधा मतलब ही है वर्गीकरण करना, क्लासिफिकेशन करना। जैसे आप एक साइंटिस्ट हो, समझना, आप एक BOTANY, BOTANY वाले साइंटिस्ट हो और आपको एक कहीं पर प्लांट की एक डिस्कवरी हुई है ना, एक सेल की एक डिस्कवरी हुई आपको, एक सेल की डिस्कवरी हुई, तो आप सबसे पहले क्या करोगे? सबसे पहले ये है ना, आइडेंटिफाई करोगे कि नहीं उसको, ये क्या है। आपको एक ऑर्गेनिज्म की या प्लांट या लिविंग चीज़ की डिस्कवरी हुई है तो आप सबसे पहले क्या देखोगे, आइडेंटिफाई करोगे ना, फिर उसका क्लासिफिकेशन, या चाहिए प्लांट सेल है, एनिमल सेल है, ठीक है, प्लांट सेल में वो कौन सी सेल है, ठीक है, अगर प्लांट के अंदर आप देखेंगे एल्गी है, प्रोटिस्टा है, मतलब कौन सी सेल है, एल्गी है, ब्रायोफाइट है, टेरिडोफाइट है, जिम्नोस्पर्म, अगर एनिमल सेल तो एनिमल में कौन सी है, ठीक है कि नहीं। तो वो सारी चीज़ को देखना, उसी, उसी को क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी, मीन्स क्लासिफिकेशन करना। क्या करना, क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण के अंदर हम जितने भी मेथड्स और जितने भी प्रिंसिपल, ठीक है, जितनी भी प्रिंसिपल और जितनी भी प्रोसीजर का यूज करते हैं उन सभी को क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमी कहते हैं। क्या बात समझ में आ रही है? Study of principle and procedure of classification, कि वर्गीकरण के अंदर जितनी भी विधियां, जितनी भी सिद्धांत उपयोग किए जाते हैं उन्हें टैक्सोनॉमी कहते हैं। ये जो टैक्सोनॉमी वर्ड है ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। The word taxonomy किसने प्रपोज किया? एपीडी कैंडोले, ठीक है, ये साइंटिस्ट का नाम मोस्ट इंपोर्टेंट है कि ये जो वर्ड है, ठीक है, कौन सा वर्ड, टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी जो वर्ड है ये किसके द्वारा दिया गया था? तो टैक्सोनॉमी वर्ड जो है एपीडी कैंडोले के द्वारा दिया गया है। ये भी एग्जाम में पूछते हैं। अब एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कौन है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, ठीक है, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी क्या है, ठीक है, क्या आएगा एग्जाम में, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, ठीक है ना, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी एग्जाम में एक प्रश्न आएगा। तो जब भी आपसे फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के बारे में पूछे कौन होता है, ये होता है कैरोलस लिनियस। कौन होते हैं? कैरोलस लिनियस। कौन है? कैरोलस लिनियस, ठीक है ना, कौन है? कैरोलस लिनियस होते हैं। फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कौन होते हैं? कैरोलस लिनियस होते हैं, ठीक है ना। चाहे एनिमल टैक्सोनॉमी हो चाहे प्लांट टैक्सोनॉमी हो, है ना, कोई सी भी टैक्सोनॉमी हो, एनिमल हो चाहे प्लांट हो, कोई सी भी टैक्सोनॉमी हो, दोनों का जो फादर होता है वो कौन होता है? कैरोलस लिनियस होता है, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि टैक्सोनॉमी जो वर्ड है ये किसने दिया? एपीडी कैंडोले ना। टैक्सोनॉमी वर्ड जो है ये किसके द्वारा दिया गया है? एपीडी कैंडोले, एपीडी कैंडोले के द्वारा दिया गया है ना, कैंडोलो के द्वारा ये टर्म दी गई है। चलिए, उन्होंने एक बुक लिखी थी, ठीक है ना, कौन सी बुक? तो बुक का नाम था थ्योरीज एलिमेंट्री डीला बोटनिका। इस बुक के अंदर इन्होंने टैक्सोनॉमी नाम का वर्ड दिया था। ये जो बुक है ना, बुक का नाम है, बुक का टाइटल है थ्योरीज एलिमेंट्री डीला बोटनिका। इस बुक के अंदर है थ्योरी ऑफ एलिमेंट्री BOTANY. इस थ्योरीज ऑफ एलिमेंट्री BOTANY नाम की बुक है। इस बुक के अंदर उन्होंने टैक्सोनॉमी वर्ड के बारे में कुछ बोला, टैक्सोनॉमी वर्ड दिया। तो बताओ यहाँ तक क्लियर है, हाँ या ना? ये बेसिक चीज टैक्सोनॉमी शब्द का मतलब समझ में आएगा, टैक्सोनॉमी का मतलब क्या है। देखो टैक्सोनॉमी के अंदर हम चार चीजों के बारे में स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। टैक्सोनॉमी चाहे वो प्लांट की हो चाहे एनिमल की, हम चार चीजों के बारे में स्टडी करते हैं। कौन कौन सी? फोर है ना। टैक्सोनॉमी के अंदर हम फोर चीजों के बारे में स्टडी करते हैं। कौन कौन सी? इधर देखिए, ठीक है। टैक्सोनॉमी के बारे में सबसे पहले आप करोगे, ठीक है, आपसे कोई एग्जाम में पूछे कि टैक्सोनॉमी जो होती है, टैक्सोनॉमी है ना, तो टैक्सोनॉमी के अंदर हम कितने है ना चीजों की स्टडी करते हैं, हम फोर कंपोनेंट की स्टडी करते हैं। पहला जो होता है, पहला चरण टैक्सोनॉमी का, वो होता है आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। क्या होता है? आइडेंटिफिकेशन, सजीवों की पहचान करना, ठीक है। सबसे पहले आप ये देखोगे कि जो सेल आपने खोजा है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये क्या है, ये कौन सा सजीव है, प्लांट है, एनिमल है, क्या है। सबसे पहले आप क्या देखेंगे, तो आंसर है आइडेंटिफिकेशन, सजीवों की पहचान करना, ठीक है। क्या करना? सजीवों की पहचान।
ठीक है, क्या करना? सजीवों की पहचान करना। पहले तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे? सजीवों की पहचान करना, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। जब आप पहचान कर लोगे तो इसके बाद क्या करोगे आप? उनका नोमेनक्लेचर, उनका नामकरण करते हैं। ठीक है, साइंटिफिक नेम जो है, साइंटिफिक रूल्स होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना होता है? नोमेनक्लेचर करना होता है ना। क्या करना है? दूसरा जो है नोमेनक्लेचर, ठीक है, दूसरा क्या करना आपको? नोमेनक्लेचर, नामकरण। क्या करना है? तो आंसर है नामकरण करना है। ठीक है, क्या करना है? नामकरण। ठीक है, नाम जो भी साइंटिफिक रूल्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग उनका नाम देना। ठीक है, जो भी आपने अभी आइडेंटिफाई किया है उसका नाम देना। अब आइडेंटिफाई हो गया, नाम दे दिया, अब उसको सिमिलरिटी जो डिसिमिलरिटी, कैरेक्टर की समानता और असमानताओं के आधार पर, ठीक है, उसको क्लासीफाई करना। अच्छा कौन सा है, अच्छा ये प्लांट के कैरेक्टर मिलते हैं, किस प्लांट से इसके मिलते हैं, अगर एनिमल है तो किस एनिमल से इसके कैरेक्टर मैच होते हैं, अगर वर्टिब्रेट है तो वर्टिब्रेट से मैच होते हैं, अगर प्लांट है तो प्लांट के किस कैरेक्टर से है ना, किस किसके साथ कैरेक्टर मैच होंगे। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो तीसरे नंबर की स्टडी करेंगे हम क्लासिफिकेशन। तीसरे नंबर पर क्या? क्लासिफिकेशन। तीसरे नंबर पर क्या देखते हैं हम? क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। ठीक है, तीसरे नंबर पर क्या? क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण। ठीक है, चौथे नंबर पर देखते हैं हम, फोर्थ नंबर का जो पॉइंट होता है वो होता है एफिनिटीज, मतलब आपस में जीवों के आपस में है ना इंटर रिलेशनशिप की स्टडी करने की, एक ऑर्गेनिज्म दूसरे से किस प्रकार से संबंधित होता है। एक सजीव, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होता है किसी अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म से किस प्रकार से रिलेटेड होता है वो भी स्टडी करना। ये चार पॉइंट स्टडी करते हैं। कितने? फोर पॉइंट स्टडी करते हैं। तो फोर्थ पॉइंट जो होता है वो होता है एफिनिटीज। क्या बात समझ में आ गई आपको? तो टैक्सोनॉमी के अंदर हम चार पॉइंट स्टडी करेंगे, आइडेंटिफिकेशन, नोमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन और एफिनिटीज। बात समझ में आई? तो ये पॉइंट याद रखना बेसिक की भाई टैक्सोनॉमी के अंदर हम किस किस की स्टडी करते हैं। आइडेंटिफिकेशन मतलब सजीवों की पहचान करना, ठीक है, नोमेनक्लेचर मतलब नामकरण करना, क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण करना, और फोर्थ नंबर का पॉइंट होता है आपस में अध्ययन, है ना, आपस में इंटर रिलेशनशिप की स्टडी करना। एफिनिटीज का मतलब होता है इंटर रिलेशनशिप की स्टडी, कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे से किस प्रकार से संबंधित है, ठीक है, इंटर रिलेशनशिप। क्या बात समझ में आ रही है आपको? चारों पॉइंट समझ में आए? तो इन फोर्थ पॉइंट की स्टडी करना क्या कहलाता है? टैक्सोनॉमी। देखो यहाँ पर यही लिखे हैं कि टैक्सोनॉमी के अंदर चार पॉइंट की स्टडी करते हैं, फॉलोइंग पॉइंट्स, ठीक है, कौन कौन से पॉइंट होते हैं टैक्सोनॉमी के अंदर, ठीक है। तो पहले नंबर का पॉइंट है आइडेंटिफिकेशन, जो मैंने आपको बताया, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन मतलब सजीवों की पहचान करना।
A process by which an organism is recognized from the other already known organism, मतलब जिसको हम जानते हैं उससे दूसरे को नया खोजा है ना, उसकी पहचान करना। आइडेंटिफिकेशन मतलब होता है जिससे जानते हैं उससे जिनको नहीं जानते उनकी पहचान करना, ठीक है ना। By process in which the organism recognized from the other already known organism and assign to particular taxa, और उनको एक पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर रख देना। अच्छा प्लांट है, एनिमल, उनके पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर रख दिया। तो पहला इंपॉर्टेंट बेसिक पॉइंट याद रखना, पूरी डेफिनेशन रटने की आवश्यकता नहीं है, सिंपल एक शब्द याद रखना है, आइडेंटिफिकेशन मतलब पहचान करना। पहचान लिया, पहचानने के बाद क्या करोगे, पहचानने के बाद आप क्या करोगे, नोमेनक्लेचर, नाम, उनका नाम दोगे, साइंटिफिक नेम, जैसे हम है ना बॉटनी जो होते हैं बॉटनिकल साइंटिफिक नेम या जूलॉजिकल साइंटिफिक नेम होते हैं, तो जो भी रूल्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग उनका नोमेनक्लेचर करना है, ठीक है। Naming of organism according to the international scientific rules जो होते हैं उनके अकॉर्डिंग नोमेनक्लेचर करना, ठीक है। तीसरे नंबर का क्लासिफिकेशन, अब उनको क्लासीफाई करना है, ठीक है, उनके कैरेक्टर के बेसिस पर। A process by which an any organism is grouped into the convenient category on the basis of some easily observable character. जो कैरेक्टर हमको आसानी से दिखते हैं उनके बेसिस पर उस प्लांट को क्या करना, क्लासीफाई करना, कि ग्रुप के पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर रख दिया। और फोर्थ नंबर का पॉइंट होता है एफिनिटीज। एफिनिटीज का मतलब होता है आपसी संबंधों का अध्ययन करना है कि एक ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे से किस प्रकार से डिपेंड होता है, उसकी स्टडी करने को क्या कहते हैं हम, इंटर रिलेशनशिप कहते हैं। तो बताओ यहाँ तक समझ में आया तुमको, हाँ या ना? यहाँ तक समझ में आया? समझ में आया सभी को कि भाई टैक्सोनॉमी क्या है, ठीक है ना, टैक्सोनॉमी के अंदर किस किस की चीज़ की स्टडी हमको करनी है, क्लियर है सभी को? थोर सिंह यादव क्लियर है? प्रदीप, राहुल, बताएं भाई क्लियर है, बताइए। जिनका राहुल सिंह, ठीक है, क्लियर है ना सभी को। अब एक टर्म होती है सिस्टमेटिक्स, ठीक है, यहाँ पर एक टर्म कभी-कभी एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन आते हैं कि सिस्टमेटिक्स मतलब क्या होता है ना, सिस्टमेटिक्स, ठीक है ना। सिस्टमेटिक्स को हिंदी में कहते हैं वर्ग की, इसको क्या बोला जाता है, वर्ग की बोला जाता है ना। आपसे कोई इसका हिंदी पूछे तो क्या कहेंगे, वर्ग की, है ना। सिस्टमेटिक्स मतलब होता है वर्ग की, ठीक है ना। क्या होता है सिस्टमेटिक्स, ठीक है, देखो ये जो टर्म है सिस्टमेटिक्स टर्म, ये कैरोलस लिनियस के द्वारा दी गई है ना। किसके द्वारा, कैरोलस लिनियस। द जो वर्ड सिस्टमेटिक्स होता है ये लैटिन भाषा के सिस्टेमा वर्ड से मिला है, जिसका मतलब होता है systemic arrangement of the organism, मतलब व्यवस्थित तरीके, सिस्टमेटिकली अरेंजमेंट करना, ठीक है। और कोई देखो टैक्सोनॉमी का मतलब भी वही है और सिस्टमेटिक्स का मतलब भी है। टैक्सोनॉमी सिंपल कहती है व्यवस्थित करो, लेकिन ये कहता है सिस्टमेटिक तरीके से व्यवस्थित करो, मतलब उनके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर की भी देखो, उनका एवोल्यूशनरी कैरेक्टर को भी देखो, उनके इंटरनल कैरेक्टर को भी देखो, है ना। मतलब जो जो कैरेक्टर आपस में मैच होते हों उनके आधार पर एक व्यवस्थित तरीके आप क्या करो, अरेंजमेंट करो।
टैक्सोनॉमी सिंपल ये कह देती है, एक ब्रॉड वर्ड है कि आपको व्यवस्थित करना है, ठीक है, क्लासीफाई करना है। लेकिन सिस्टमेटिक थोड़ा और डीप में जाकर कहें हम कि भाई आपको क्लासिफिकेशन तो करना है लेकिन थोड़ा अच्छे से करना है, समझ है ना, सुव्यवस्थित तरीके से, है ना, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट करना है। मतलब इसके अंदर हम एक्सटर्नल कैरेक्टर भी देखते हैं, इंटरनल कैरेक्टर भी हैं, वो सारे कैरेक्टर देखकर हम क्या करना, जनरली सिस्टमेटिक्स के अंदर हम एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स जो होते हैं उनको शामिल किया जाता है ना, ठीक है। तो systematic arrangement of the organism, ठीक है। तो लिनियस यूज्ड सिस्टम, लिनियस ने एक बुक लिखी थी, है ना, तो बुक इसका नाम है, कभी-कभी ये बुक का नाम भी एग्जाम में पूछते हैं कि सिस्टेमा नेचुरी नाम की बुक है ना, किस साइंटिस्ट के द्वारा लिखी गई थी। तो सिस्टेमा नेचुरी जो बुक है ये कैरोलस लीनियस ने लिखी थी और इसी बुक के अंदर ये सिस्टमेटिक टर्म के बारे में उसने जानकारी दी, ठीक है ना। देखो यहाँ पर लिखा है the scope of systematics was later enlarge, it include identification, देखो नोमेनक्लेचर है, क्लासिफिकेशन, वही सारी चीज़ें जो अभी मैंने आपको बताई टैक्सोनॉमी के अंदर। तो कहने का मतलब टैक्सोनॉमी और सिस्टमेटिक एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द होते हैं, एक दूसरे के सिनोनिमस होते हैं, ठीक है। सिस्टमेटिक कहो, टैक्सोनॉमी कहो, ये एक दूसरे के क्या है, पर्यायवाची है। कहने का मतलब यही होता है आइडेंटिफाई करना, नोमेनक्लेचर करना, क्लासीफाई करना और थोड़ा और व्यवस्थित सिस्टमेटिक्स में और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी देखते हैं ना कि भैया किसका ओरिजिन पहले हुआ है, किसका ओरिजिन बाद में हुआ है, ठीक है, कौन किसके साथ कैसा रिलेशन रखता है, उन सब की स्टडी करना। तो वो सब आता है किसके अंदर, सिस्टमेटिक्स के अंदर, ठीक है ना। इन मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडीज, ठीक है, मॉडर्न टैक्सोनॉमी के अंदर, ठीक है, वहाँ वहाँ पर आगे चल के धीरे धीरे टैक्सोनॉमी आगे बढ़ी। तो मॉडर्न टैक्सोनॉमी के अंदर है ना, हम जो अभी क्लासिफिकेशन कर रहे थे तो अभी सिर्फ एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स देखते हैं, सिस्टमेटिक्स में सिर्फ एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स देख रहे थे, लेकिन धीरे धीरे इंटरनल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स भी देख रहे हैं। अब इंटरनल के अंदर क्या देखेंगे कि उसके क्रोमोसोमल कैरेक्टर्स देखते हैं, मतलब साइटोलॉजिकल कैरेक्टर हुए, एम्ब्रोलॉजिकल कैरेक्टर हुए, हिस्टोलॉजिकल कैरेक्टर हुए, एनाटॉमिकल कैरेक्टर हुए, मतलब एक्सटर्नल इंटरनल कैरेक्टर्स, ठीक है, उन सब की भी स्टडी की जाती है किसके अंदर, मॉडर्न टैक्सोनॉमी के अंदर। तो यहाँ तक क्लियर है। तो सिंपल आपको इतनी सारी चीज़ रखना क्या है याद, कहने का मतलब सिस्टमेटिक वर्ड मतलब एक प्रकार की टैक्सोनॉमी ही है, उससे रिलेटेड एक दूसरे के पर्यायवाची होते हैं, ये नई टर्म है, ठीक है ना, ये कैरोलस लीनियस ने दी थी, इसका मतलब होता है वही क्लासिफिकेशन करना। तो बताओ यहाँ तक क्लियर है, हाँ या ना? ठीक है, बताइए क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो कभी-कभी एग्जाम के अंदर पूछते हैं टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी क्या होती है ना, टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी क्या होती है, समझना, ठीक है ना, बहुत ही सिंपल है। जब कभी भी आपसे एग्जाम में पूछा जाए ना टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी, ठीक है, कि टाइप्स ऑफ टैक्सोनॉमी क्या होती है ना, तो टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी जो क्या होती है एक बार इधर देखिए, ठीक है ना। टाइप ऑफ टैक्सोनॉमी के अंदर एक होती है सबसे पहले अल्फा टैक्सोनॉमी, क्या होती है, अल्फा टैक्सोनॉमी, है ना, अल्फा टैक्सोनॉमी क्या होती है ना, अब अल्फा टेक्सोनोमी देखो क्या होती है, हमको क्या करना है, प्लांट का क्लासिफिकेशन। एक दिमाग में वर्ड याद रखना हमेशा, टेक्सोनोमी का मतलब आपको करना है प्लांट का क्लासिफिकेशन। तो अल्फा टेक्सोनोमी का मतलब क्या होगा? अल्फा टेक्सोनोमी का मतलब ये होता है कि cla-, plants are classify on the basis of external character. External morphological character के बेसिस पर अगर हम प्लांट का क्लासिफिकेशन करते हैं या किसी का भी, तो इसे क्या बोलते हैं, अल्फा टेक्सोनोमी। ठीक है, classification based on external morphological character. ठीक है, है ना, क्लासिफिकेशन जो होगा किसके आधार पर होगा, ठीक है, classification is based on, based on external morphological character, हाँ या ना, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर। क्या बात समझ में आ रही है आपको? मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, हाँ या ना। प्लांट का जो क्लासिफिकेशन होगा किस आधार पर होगा, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, तो उसे कहेंगे सिंपल भाषा में अल्फा टेक्सोनोमी। जैसे एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर मतलब जैसे क्या कि भाई उसकी रूट्स कैसी हैं, उसका स्टेम कैसा है, भाई उसकी लीफ कैसी है, उसका फ्लावर कैसा है, यही तो देखेंगे अगर प्लांट की बात करें तो, हाँ या ना। बाहर से आपको क्या देखेगा, रूट, लीफ, स्टेम, ब्रांच, इनके आधार पर तो आपको क्लासिफिकेशन करना है, तो उसको कहते हैं सिंपल भाषा में अल्फा टेक्सोनोमी कहते हैं। ठीक है, एक दूसरी टर्म होती है बीटा टेक्सोनोमी। ठीक है, अल्फा के बाद होती है बीटा टेक्सोनोमी, है ना। ये जो बीटा टेक्सोनोमी होती है, इधर देखिए, ठीक है ना, बीटा टेक्सोनोमी। अब बीटा टेक्सोनोमी के अंदर इधर देखो, अल्फा के बाद होगा beta taxonomy. Beta taxonomy, beta taxonomy के अंदर हम देखते हैं एक्सटर्नल प्लस इंटरनल दोनों कैरेक्टर को शामिल, कि क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन, क्लासिफिकेशन, ठीक है, classification is based on external and internal, external and internal character, दोनों कैरेक्टर शामिल करेंगे। बात समझ में आ रही है? एक्सटर्नल कैरेक्टर तो मैंने आपको बता ही दिया अभी कौन कौन से होते हैं। इंटरनल कैरेक्टर आंतरिक लक्षण, मतलब बाहरी और जो आंतरिक लक्षण दोनों को शामिल किया जाएगा। जो इंटरनल कैरेक्टर होंगे, जो इंटरनल कैरेक्टर होंगे, इंटरनल है ना, इंटरनल कैरेक्टर के अंदर जैसे क्या क्या हो सकते हैं, साइटोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं ना, इंटरनल क्या हो सकते हैं, एनाटॉमिकल कैरेक्टर हो सकते हैं, भाई टिश्यू कैसा है, है ना, इंटरनल तो देखेंगे टिश्यू कैसा है, एनाटॉमिकल कैरेक्टर हुए, है ना, एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर हो सकते हैं कि भ्रूण कैसे बनता है, एम्ब्रियोलॉजिकल, एम्ब्रोलॉजिकल कैरेक्टर हुए। इसके बाद तीसरे नंबर पर एनाटॉमिकल, एम्ब्रोलॉजिकल के बाद, ठीक है, साइटोलॉजिकल हुए कैरेक्टर है, इंटरनल, ठीक है, ये सब इंटरनल मतलब कुल मिलाकर एक्सटर्नल और इंटरनल कैरेक्टर दोनों के बेसिस पर अगर क्लासिफिकेशन करते हैं तो उसको कहते हैं हम बीटा टैक्सोनॉमी। क्या क्लियर है यहाँ तक? अल्फा में ओनली एक्सटर्नल कैरेक्टर, बीटा के अंदर एक्सटर्नल प्लस इंटरनल दोनों कैरेक्टर को हम इंक्लूड करते हैं। तीसरे नंबर पर होता है हमारा ओमेगा टैक्सोनॉमी। तीसरे नंबर पर होती है ओमेगा। क्या बात समझ में आ रही है? ओमेगा टैक्सोनॉमी तीसरे नंबर पर क्या होती है? Omega taxonomy. अब ओमेगा टैक्सोनॉमी जो है इसके अंदर कंप्लीट इंफॉर्मेशन का यूज किया जाता है। प्लांट के बारे में भाई जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके पास है अवेलेबल, एक्सटर्नल इंटरनल जो भी और कुछ भी बचा हुआ है, तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन के बेसिस पर जो क्लासिफिकेशन करते हैं वो होती है ओमेगा, ठीक है ना। Classification based on, classification based on complete, complete information, है ना। जो भी आपके पास कंप्लीट जानकारी है, विस्तृत जानकारी है, उसके बेसिस पर क्लासिफाई करना तो ओमेगा टैक्सोनॉमी कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? हाँ या ना? एक होता है फोर्थ नंबर का साइटोटैक्सोनॉमी। क्या होता है? साइटोटैक्सोनॉमी, है ना। साइटोटैक्सोनॉमी का मतलब इधर देखिए क्या होता है कि जब क्लासिफिकेशन में या टैक्सोनॉमिक जो भी है ना, क्लासिफिकेशन में या टैक्सोनॉमिक प्रॉब्लम को सोल्व करने में, ध्यान से सुनना, क्लासिफिकेशन की प्रोसेस में या कोई भी टैक्सोनॉमिक प्रॉब्लम को सोल्व करने में जब हम है ना साइटोलॉजिकल कैरेक्टर की स्टडी करते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा सर ये साइटोलॉजिकल कैरेक्टर्स क्या होते हैं, मतलब कि क्रोमोसोम की संख्या कितनी है, क्रोमोसोम का नंबर कितना है, क्रोमोसोम के अंदर क्रोमोसोम का बिहेवियर कैसा है, क्रोमोसोम के अंदर सेकेंडरी कॉन्ट्रैक्शन कितने हैं, क्रोमोसोम के अंदर हेटेरोक्रोमेटिन कैसा है, ठीक है ना, क्रोमोसोम के अंदर जो वही चेंजेस होते हैं वो कैसे होते हैं, मतलब क्रोमोसोम से रिलेटेड जितनी भी जानकारी है अगर उसके बेसिस पर हम क्लासिफिकेशन करेंगे तो उसे क्या बोलेंगे हम, साइटोटैक्सोनॉमी। एक बार और ध्यान से सुनना क्या होता है कि जब प्लांट का क्लासिफिकेशन या टैक्सोनॉमी के अंदर प्लांट का क्लासिफिकेशन या फिर कोई भी टैक्सोनॉमिक प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हम टैग क्या करते हैं, साइटोलॉजिकल कैरेक्टर की बेसिस पर करते हैं। सारा काम किसके बेसिस पर, साइटोलॉजिकल कैरेक्टर के बेसिस पर करते हैं, तो उसे बोलेंगे साइटोलॉजिकल टैक्सोनॉमी। अब साइटोलॉजिकल कैरेक्टर्स जो होते हैं वो कैसे, जैसे क्रोमोसोम की संख्या कितनी है, क्रोमोसोम का नंबर कितना है, क्रोमोसोम का है ना स्ट्रक्चर कैसा है, क्रोमोसोम का बिहेवियर कैसा होता है, क्रोमोसोम के अंदर सेकेंडरी कॉन्ट्रैक्शन कितना है, क्रोमोसोम के अंदर है ना डिलेशन डुप्लीकेशन ये सारे एवरेशन होते हैं वो कैसे होते हैं, इन सब की स्टडी के बेसिस पर अगर हम क्लासीफाई करते हैं तो उसे बोलते हैं साइटोटैक्सोनॉमी। क्या बात समझ में आई आपको, हाँ या ना?
तो यहाँ पर लिखी डेफिनेशन कि the use of cytological characters of plants in classification और in solving the taxonomic problems it is called the cytological taxonomy. Cytotaxonomy is based on, देखो क्या है कि cytological information like chromosome number हुआ, क्रोमोसोम स्ट्रक्चर हुआ, क्रोमोसोम बिहेवियर हुआ, ठीक है, क्रोमोसोमल एबरेशन हुआ, ठीक है, क्रोमोसोमल एबरेशन, क्रोमोसोम के अंदर जो चेंजेस होते हैं कि नहीं, एबरेशन हुआ, ठीक है, और क्या हुआ, क्रोमोसोम के अंदर सेकेंडरी कॉन्ट्रैक्शन हुआ, उन सब के बेसिस पर क्या करना, क्लासिफिकेशन करना, उसे कहते हैं हम साइटोटैक्सोनॉमी, ठीक है। अब एक लास्ट होती है कीमोटॉक्सोनॉमी, है ना। कीमोटॉक्सोनॉमी का बहुत ही सरल है, देखो हर प्लांट का क्लासिफिकेशन करना केमिकल कंटेंट के बेसिस, मतलब कि हर प्लांट के अंदर एक विशेष प्रकार का गंध पाई जाती है, स्मेल होती है, उसके अंदर अलग-अलग टाइप के केमिकल्स होते हैं, हर प्लांट के अंदर अलग-अलग टाइप के केमिकल्स होते हैं, उन्हीं केमिकल के बेसिस पर प्लांट का क्लासीफाई करना। देखो प्लांट के अंदर डिफरेंट टाइप्स के प्लांट के अंदर डिफरेंट टाइप के केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं, तो जो डिफरेंट टाइप के केमिकल्स होते हैं प्लांट के अंदर उन्हीं के बेसिस पर क्लासीफाई करना, उसको बोलते हैं कीमोटैक्सोनॉमी। क्या कहते हैं हम, कीमोटैक्सोनॉमी कहते हैं। It is based on the chemical constitution of the plant, लगा ना, केमिकल कंपोजिशन के आधार पर, रासायनिक संगठन के आधार पर, किस आधार पर, रासायनिक संगठन के आधार पर वर्गीकरण करना क्या कहलाता है, कीमोटैक्सोनॉमी कहलाता है, ठीक है ना। The basic chemical compounds are used in the chemotaxonomy are, जैसे देखो एल्कलॉइड्स हुए, कैरोटीनॉइड्स हुए, टैनिन हुए, phenolic compound, polysaccharide, nucleic acid, ठीक है, फैटी एसिड हुआ, अमीनो एसिड, एरोमेटिक। तो अलग-अलग प्लांट के अंदर अलग-अलग केमिकल कंपाउंड्स होते हैं। तो हिंदी में अगर पूछा जाए तो हिंदी में कहते हैं कि जब प्लांट का वर्गीकरण है ना रासायनिक संगठन पर आधारित होता है तो उसे क्या बोलते हैं, कीमोटैक्सोनॉमी कहते हैं। तो बताओ यहाँ तक आपको मैंने पांच टाइप पढ़ाए तो पांचों समझ में आए, अल्फा, बीटा, ओमेगा और कीमो और साइटो, हाँ या ना, समझ में आया अच्छे से बताइए। बहुत ही सरल है, कुछ भी नहीं है ना, ठीक है, इजी है कि नहीं। थोर सिंह यादव, प्रदीप, राहुल, विश्वकर्मा। चलिए अब इधर देखो, अब कुछ बेसिक, क्यों आप स्टडी टैक्सोनॉमी पढ़ क्यों रहे हो, मजा आ रहा है पढ़ने में, एग्जाम में आएगी वो तो हमारे एग्जाम में आएगी, लेकिन भाई साइंटिस्ट ये टैक्सोनॉमी के बारे में क्यों पूछते रहते हैं कि टैक्सोनॉमी की स्टडी। देखो टैक्सोनॉमी पढ़ने का जो सिग्निफिकेंस है, महत्व क्या है, क्यों टैक्सोनॉमी के बारे में पढ़ा जाता है, तो इसका सबसे बड़ा है ना कारण जो है, रीजन है, ठीक है, क्या कि जो अननोन ऑर्गेनिज्म होता है उनकी पहचान करना, ठीक है। इसका प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस क्या है, टैक्सोनॉमी का प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है कि भाई जो अननोन मेंबर्स होते हैं उनकी पहचान करना, सजीवों की पहचान करना, हाँ या ना। Identification of the unknown organism, practical significance क्या है, जिनके बारे में हम नहीं जानते उनके बारे में जानना चाहती है पूरी दुनिया, बात समझ में आ रही है? जिन ऑर्गेनिज्म के बारे में आज तक खोज नहीं हुई तो हम उनकी खोज करें, पता करें आखिर कौन से ऑर्गेनिज्म है। वही तो प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस है। तो प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है कि भैया जो अननोन है, जिनको हम नहीं जानते हैं, उनकी पहचान करना, आइडेंटिफाई करना, तो identification of the unknown members. बात समझ में आ गई? अननोन ऑर्गेनिज्म की पहचान करना, ठीक है, जिनके बारे में नहीं जानते उनके बारे में जानना, ये होता है प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस। दुनिया में सबसे ज़्यादा डिफरेंट टाइप की जो स्पीसीज होती है, अलग अलग टाइप के प्लांट्स हुए, अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म हुए, जिसको हम कहते हैं DIVERSITY, विविधता। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा विविधता पाई जाती है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। जैसे अमेजन का जंगल हुआ, इसको हम ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहते हैं। तो आपसे पेपर में पूछा जाएगा कि मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम है ना प्लांट DIVERSITY कहाँ पाई जाती है, या मैक्सिमम है ना DIVERSITY कहाँ होती है इस दुनिया में। सबसे ज़्यादा एक जगह पर डिफरेंट टाइप के अलग अलग प्लांट हुए, डिफरेंट टाइप के अलग अलग एनिमल हुए, अलग अलग टाइप की सेल्स हुई, तो सबसे ज़्यादा जो DIVERSITY होती है वो होती है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। जैसे अमेजन के जंगल हुए। क्या इंडिया के अंदर भी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है? यस, कहाँ पर? जैसे अंडमान निकोबार के अंदर हुए, मिजोरम है, मेघालय, यहाँ पर इंडिया के अंदर भी कुछ रीजन के अंदर क्या है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाया जाता है। तो इंडिया वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो DIVERSITY प्रेजेंट होती है वो कहाँ प्रेजेंट होती है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में प्रेजेंट होती है। क्या बात समझ में आ रही है? जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि है ना, maximum diversity is found in the tropical rain forest in India. Maximum tropical rain forest are found in Andaman Nicobar, ठीक है, eastern state Assam, Meghalaya, Mizoram, West Bengal. यहाँ पर दूसरे नंबर पर वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर, सेकंड नंबर पर DIVERSITY कौन होती है? कोरल रीफ। कोरल रीफ आपने नाम सुना होगा, जो है ना समुद्री प्रवाल जो होते हैं, ठीक है ना, समुद्र के अंदर बड़ी बड़ी चट्टानें होती है, आपने सुना होगा सबसे बड़ी जो होती है कोरल रीफ कहाँ होती है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ठीक है ना। कोरल रीफ कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई बड़ी बड़ी चट्टान होती है समुद्र के अंदर, जहाँ पर डिफरेंट टाइप के अलग अलग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं, डिफरेंट टाइप की अलग अलग स्पीसीज प्रेजेंट होती है। तो सेकंड नंबर पर जो DIVERSITY प्रेजेंट होती है वो होती है कोरल रीफ के अंदर, समुद्री प्रवाल जिनको हम कहते हैं। आपने नाम सुना होगा, ऑस्ट्रेलिया के अंदर सबसे बड़ी क्या है, कोरल रीफ प्रेजेंट है। एक प्रकार से चट्टान होती है कैल्शियम कार्बोनेट की समुद्र के अंदर, जिनको हम कोरल रीफ्स कहते हैं। अभी तक है ना the number of species that are known, अभी तक हम इतने ही जातियों स्पीसीज को खोज पाए कितने, सिर्फ 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन, लगभग 17 से 18 लाख जो अलग-अलग प्रजाति हैं, प्लांट है, एनिमल, इनको ही हम डिस्कवरी कर पाए अभी तक, है ना। इस पृथ्वी पर अभी तक हम 17 से 18 लाख जो है या 1.7 से 1.8 मिलियन है ना स्पीसीज के बारे में ही हम पता लगा पाए कि कौन सी स्पीसीज है। अभी भी है ना बहुत सारी अननोन है जिनके बारे में हमको पता लगाना है। और उसमें से 17 से 18 जो मिलियन पॉपुलेशन है, 1.7 से लेके 1.8 या 17-18 लाख में से 12 लाख एनिमल और 5 लाख प्लांट है, ठीक है ना। 12 लाख जो है 1.2 मिलियन एनिमल्स हैं और 0.5 कहो तो क्या है, तो आंसर 5 लाख के हैं हमारे प्लांट है, ठीक है। अभी भी भैया बहुत सारे बचे हैं इस पृथ्वी पर, ऐसे बहुत सारी स्पीसीज जिनके बारे में जानना हमको तभी, तभी तो हम टैक्सोनॉमी के बारे में पढ़ते हैं। तो this refers to biodiversity of the number and type of organism present on earth. Biodiversity का मतलब ये होता है संख्या नहीं, बायोडाइवर्सिटी का मतलब होता है अलग-अलग प्रजाति, टाइप्स ऑफ स्पीसीज, है ना, अलग-अलग प्रजाति, ठीक है, number and types of organism present, है ना, टाइप्स ऑफ अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिज्म का प्रेजेंट होना, ठीक है, उनका नंबर का प्रेजेंट होना, उसको कहते हैं diversity. तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये पहली बात हो गई कि भाई टैक्सोनॉमी क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, सारी चीज हो गई, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे आता है भाई नोमेनक्लेचर, नामकरण। जैसे भाई बच्चा पैदा हो गया, ठीक है, आप देखते हो बच्चे पैदा होने के बाद क्या होता है, पंडित जी आते हैं। हिंदू धर्म के अंदर क्या होता है, जो नामकरण होता है एक व्यवस्थित तरीके से होता है कि पंडित जी को बुलाया जाएगा, पंडित जी आएंगे, है ना, पूछते हैं किस घड़ी में पैदा हुआ है, तो, तो सारे है ना ग्रह नक्षत्रों को देखते हुए एक जन्म पत्री बनाते हैं और ये बताते हैं इस बालक का नाम जो होगा, ठीक है, वो अलग-अलग है ना, इस वर्ण पर होगा, आ से का खा गा, जो भी है ना वर्णमाला के जो अलग-अलग अक्षर होते हैं बावन, ठीक है कि नहीं, उनके आधार पर कि इसका जो नाम होगा वो इस आधार पर होगा, आप देख लो, है ना, क्या रखोगे, क्लियर है। लेकिन भाई प्लांट और एनिमल का जो नोमेनक्लेचर होता है, ठीक है, यहाँ पर भी पंडित जी मतलब साइंटिस्ट होते हैं, ये जो साइंटिस्ट होता है ये नोमेनक्लेचर करते हैं, है ना, क्या करते हैं, नामकरण करते हैं। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ का जो नामकरण होता है वो थोड़ा अलग होता है, ठीक है, यहाँ का जो नामकरण होगा वो बिल्कुल अलग होता है, ठीक है। अब घरों के अंदर जो नामकरण होता है वो अलग होता है, परिवार का अलग होता है, चुन्नू मुन्नू है ना, एक जो बुआ है, फूफा है, मौसी, वो अलग रखेंगे और पंडित जी एक अलग रखते हैं और स्कूल के यार मित्र एक अलग नाम रख देते हैं, ठीक है। लेकिन प्लांट एनिमल स्पीसीज के अंदर जो क्लासिफिकेशन होता है, जहाँ नोमेनक्लेचर होता है, एक पर्टिकुलर इसके कुछ रूल्स होते हैं, इन रूल्स के अकॉर्डिंग ही नोमेनक्लेचर होता है, नामकरण होता है, कहने का मतलब। तो नामकरण से संबंधित एक मेथड है, एक विधि है जिसको बोलता है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, द्विनामकरण पद्धति। क्या कहते हैं उसे हम, द्विनामकरण पद्धति कहते हैं ना, क्या कहते हैं, द्विनामकरण पद्धति, द्विनामकरण पद्धति है ना, द्विनामकरण पद्धति। इसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे कि चीज क्या होती है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर सिस्टम, है ना। तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर सिस्टम देखो क्या होता है, आपसे पूछेंगे दिया किसने, फाउंडर कौन है, तो कैरोलस लिनियस, फादर है और फाउंडर भी यही है, ठीक है। तो कैरोलस लिनियस जो है, Linnaeus used the nomenclature system first time on a large scale and propose the scientific name of the both animal and plant, ठीक है। कैरोलस लिनियस जो व्यक्ति था ना, इसने सबसे पहले तो खुद का नाम बदला, ये स्वीडन का साइंटिस्ट था, इसका पूरा नाम जो था कार्ल वॉन लिने था, ठीक है ना, कार्ल वॉन लिने, इसका पूरा नाम ये था। तो सबसे पहले तो इसने अपना नाम बदला अकॉर्डिंग टू बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, दो शब्दों से नाम कर लिया ना, कि चाहे प्लांट हो एनिमल का जो साइंटिफिक नेम होता है वो टू वर्ड्स का होगा, इससे ज़्यादा नहीं होता है ना। तो सबसे पहले तो इसने अपना खुद का नाम बदल लिया, कैरोलस लिनियस कर लिया। तो वर्ल्ड में है ना प्लांट और एनिमल के जो साइंटिफिक नेम है इसकी शुरुआत किसने की, तो कैरोलस लिनियस ने की, है ना। अब देखो, अब मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन क्या है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि सर है ना कैरोलस लिनियस ने प्लांट और एनिमल के जो नोमेनक्लेचर की शुरुआत की वो किस ईयर से की, ईयर एग्जाम में पूछते हैं। तो आपको क्या याद रखना है, ध्यान से सुनना, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Carolus Linnaeus is the founder of the binomial nomenclature system, he give the principle of nomenclature in. देखो इसने कि नामकरण कैसे होगा इसके कुछ प्रिंसिपल्स दिए। एक अपनी बुक, बुक का नाम है, ठीक है, फिलोसफिया बोटनिका। क्या है, फिलोसफिका बोटनिका, है ना, बोटनिका, फिलोसोफिया बोटनिका नाम की इस बुक के अंदर उसने कुछ रूल्स दिए, प्रिंसिपल दिए प्लांट के क्लासिफिकेशन, एनिमल क्लासिफिकेशन। अब ध्यान से सुनना। इसके बाद इसकी एक बुक पब्लिश हुई जिसका नाम है सिस्टेमा नेचुरी। कौन सी बुक है, सिस्टेमा नेचुरी। इस बुक के अंदर प्लांट नोमेनक्लेचर के प्रिंसिपल दिए गए। किसके, प्लांट नोमेनक्लेचर के। क्या बात समझ में आ रही है? प्लांट नोमेनक्लेचर जो है कि भाई पादपों का नामकरण कैसे होगा, ठीक है, उससे संबंधित नियम आपसे पूछे जाएंगे किस बुक के अंदर पब्लिश किए गए। तो सिस्टमा नेचुरी किसके अंदर, स्पीसीज प्लांटेरा नाम की जो बुक है, ठीक है, इस बुक के अंदर प्लांट के, है ना, प्लांट का नोमेनक्लेचर कैसे होगा, तो प्लांट का नोमेनक्लेचर कैसे होगा, उसके जो रूल्स हैं, रेगुलेशन है, प्रिंसिपल है, वो किस बुक के अंदर पब्लिश किए गए। तो बुक का नाम है, कौन सी बुक है, स्पीसीज प्लांटेरम। अब देखो ध्यान से सुनना, इस बुक का है ना पब्लिश कब हुई, एक मई, याद रखना ये जो बुक पब्लिश हुई एक मई सत्रह सौ तिरपन। तो प्लांट के नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई, आपसे पूछेंगे ईयर एग्जाम में। प्लांट के नोमेनक्लेचर की जो शुरुआत है, नामकरण की शुरुआत, वो हुई एक मई सत्रह सौ तिरपन, फर्स्ट मई 1753 से प्लांट के नोमेनक्लेचर की स्टार्ट हुई है, शुरुआत हुई है, ठीक है। इससे पहले जो भी नाम दिए गए थे वो सब नॉन एक्सेप्टेड हो गए, ठीक है। इसके बाद एक मई सत्रह सौ तिरपन के बाद जो भी नोमेनक्लेचर, जो भी नाम किया वो सब एक्सेप्टेड है, है ना। तो प्लांट के नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब हुई, याद रखना प्लांट के, तो एक मई सत्रह सौ तिरपन से स्टार्ट हुई। किस बुक के अंदर, तो सबसे रूल्स दिए थे Species Plantarum. Hence this was the initiation of the binomial system for the plant. So any name proposed for plant before this date is not accepted today. मैंने बताया ना आपको कि भाई एक मई दो है ना सत्रह सौ तिरपन से पहले जो भी नाम दिए गए अर्ली में, अर्लियर है ना सत्रह सौ तिरपन से पहले जो भी नाम सब नॉन एक्सेप्टेड है, एक भी मान्य नहीं है। प्लांट के नोमेनक्लेचर कब से मान्य है, नामकरण एक मई सत्रह सौ तिरपन से स्टार्ट है, ठीक है। ये प्लांट है।
एनिमल के नोमेनक्लेचर के लिए ध्यान से सुनना। एनिमल नोमेनक्लेचर की शुरुआत हुई सिस्टेमा नेचुरी नाम की बुक से, ठीक है। तो आपसे पूछेंगे एनिमल नोमेनक्लेचर से रूल्स जो हैं, एनिमल नोमेनक्लेचर के रूल्स जो हैं वो किसमें पब्लिश हुई, किस बुक के अंदर? तो आंसर है एनिमल क्लास जो नोमेनक्लेचर के रूल्स है सिस्टेमा नेचुरी नाम की बुक के अंदर पब्लिश हुई। अब इस बुक का जो टेंथ एडिशन है, ये बुक तो बहुत पुरानी है, बहुत फेमस बुक है सिस्टेमा नेचुरी। इस बुक का जो टेंथ एडिशन है, हम जब मार्केट से बुक कोई खरीद के लाते हैं तो पढ़ते हैं ना भाई 2000 अभी 22 चल रही है तो भाई कौन सा एडिशन है उसका पढ़ते हैं, अगर मतलब हर साल एक नया संस्करण आता है एडिशन। तो सिस्टेमा नेचुरी का जो टेंथ एडिशन था जो कि पब्लिश कब हुआ था, एक अगस्त सत्रह सौ अट्ठावन को, ठीक है, एक अगस्त सत्रह सौ अट्ठावन को। कौन सा एडिशन? टेंथ एडिशन सिस्टेमा नेचुरी के टेंथ एडिशन जो कि, ठीक है, फर्स्ट अगस्त 1758 को पब्लिश हुआ। तो एनिमल नोमेनक्लेचर जो है, एनिमल के साइंटिफिक नेम की शुरुआत जो है एक अगस्त सत्रह सौ अट्ठावन से शुरुआत हुई है। क्या बात समझ में आ रही है? एनिमल के नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब हुई? तो एक अगस्त सत्रह सौ अट्ठावन, सेवनटीन फिफ्टी एट। इससे पहले जो भी एनिमल के नाम दिए गए थे वो सब क्या नॉन एक्सेप्टेड है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई प्लांट के नोमेनक्लेचर और एनिमल, तो बताएँ एक बार मेरे को कमेंट सेक्शन में कि प्लांट नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई, प्लांट नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई और एनिमल नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई, ठीक है ना। प्लांट नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई और एनिमल नोमेनक्लेचर की शुरुआत कब से हुई? प्लांट की कब से हुई है? एक मई सत्रह सौ, है ना। प्लांट की आपको मैंने बताया अभी एक मई है ना, प्लांट फर्स्ट मई सत्रह सौ तिरपन और एनिमल एक अगस्त है ना सत्रह सौ अट्ठावन। क्लियर है? ये आपको याद रखना है। बुक के नाम भी याद रखोगे। प्लांट के लिए यहाँ पर स्पीसीज प्लांटेरम और एनिमल के लिए कौन सी बुक थी, तो आंसर सिस्टमा नेचुरी। क्या यहाँ तक क्लियर है सबको बताओ? ये तो बेसिक चीज़ें हैं, क्लियर है। बाइनोमियल सिस्टम का मतलब होता है कि जो भी प्लांट होगा, एनिमल होता है, उसका जो नाम होता है साइंटिफिक नेम, वो दो वर्ड्सों, दो वर्ड से मिलकर बना होता है। पहला जो वर्ड होता है वो जीनस होता है, नेम सेकंड वर्ड जो होता है वो क्या होता है, स्पीसीज नेम होता है। ये तो बेसिक है, अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए यहाँ तक क्लियर है। अब है आईसीबीएन। कभी-कभी एग्जाम में इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। देखो जो भी नोमेनक्लेचर है, ठीक है, कि प्लांट का एनिमल का क्लासिफिकेशन करना है, हाँ दोनों का पढ़ना कुछ भी नहीं है, बस ये नाम अकेले डेट अकेले याद रखना है, ठीक है, ये डेट अकेले याद रखना है और कुछ भी नहीं पढ़ना। अभी तुम पढ़ते चलो तुमको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। ये दोनों डेट याद रखना हमको, है ना, क्योंकि एनिमल भी क्लासिफिकेशन है सिलेबस के अंदर, जूलॉजी के अंदर टॉपिक है एनिमल क्लासिफिकेशन। भाई एनिमल क्लासिफिकेशन तो एनिमल टैक्सोनॉमी के बारे में भी आप याद रखो।
अरे कुछ भी मैं सन अकेला, ईयर अकेला याद रखना आपको सिंपल। अब इधर ध्यान से सुनो, आईसीबीएन क्या है। जैसे भाई हमारा देश जो चलता है संविधान के अकॉर्डिंग चलता है, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलता है कि देश को कैसे चलाना है, तो है ना नियमों के आधार पर ही चलेगा, ठीक है ना। तो उसी प्रकार प्लांट और एनिमल का जो नोमेनक्लेचर होगा, किसका, प्लांट का, प्लांट का जो नोमेनक्लेचर होगा, किसका, प्लांट का, तो उससे कुछ रूल्स होंगे, उन रूल्स के अकॉर्डिंग ही होगा, हाँ है ना। ऐसा तो नहीं उठा के कुछ भी बोल दिया उसको, ऐसा तो नहीं होगा ना। कुछ रूल्स बनाए होंगे इस वैज्ञानिक ने कैरोलस लिनियस से कि भाई प्लांट के नोमेनक्लेचर करते समय आपको ये सारे रूल्स को फॉलो करना पड़ेगी, यस और नो। तो उन रूल्स के कलेक्शन की जो बुक है, इन रूल्स के जो कलेक्शन की एक बुक है, जैसे भाई संविधान के अंदर अलग-अलग आर्टिकल्स होते हैं तो मिला के उसको बोलते हैं संविधान, ऐसे यहाँ पर अलग-अलग रूल्स हैं उनके कलेक्शन को बोलते हैं आईसीबीएन। क्या बोलते हैं, ICBN, international code for botanical nomenclature, याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है। ICBN, international code for botanical nomenclature क्या है, book of rules of nomenclature of plant, एक प्रकार से प्लांट के नोमेनक्लेचर की किताब है। संविधान नहीं होता जैसे अपन बताया कि भाई देश कैसे चलाना है, संविधान के आधार पर चलेगा, ऐसे ही प्लांट का नोमेनक्लेचर किस आधार पर करना है, अकॉर्डिंग टू आईसीबीएन। इस बुक के में जो रूल्स लिखे इनके आधार पर आपको सारे काम करना है। तो बात समझ में आ गई, हाँ या ना, ठीक है। तो कलेक्शन ऑफ रूल्स जो है, collection of rules regarding scientific nomenclature of plant is known as ICBN. ICBN क्या है, तो आईसीबीएन वो बुक है जिसके अंदर साइंटिफिक नोमेनक्लेचर के कुछ रूल्स लिखे गए हैं, उन रूल्स की बुक को क्या बोलेंगे, आईसीबीएन। आईसीबीएन पहली बार पब्लिश हुई 1961 में, ये जो बुक है पब्लिश हुई थी 1961 और सेकंड बार हुई ना, ठीक है, ये 75 में इसमें बदलाव हुआ है, ठीक है, और इसके बाद 1978 के अंदर फिर से पब्लिश हुई। तो ये दो बार पब्लिश हुई थी कुल मिलाकर। ये जो बुक है कितनी बार पब्लिश हुई थी, दो बार पब्लिश हुई। कब कब, ठीक है, एक 61, 61 के अंदर इसके बाद कुछ कमी आती है, रिवाइज किया गया 75, 75 में रिवीजन करने के बाद, रिवाइज करने के बाद फिर से पब्लिश हुई। तो आईसीबीएन दो बार पब्लिश हुई, 1961 और 1978 के अंदर पब्लिश हुई। तो एग्जाम में पूछते हैं आईसीबीएन का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जाता है, ये कब पब्लिश हुई ये पूछा जाता है, ठीक है, ये हो गया। अब हम पढ़ेंगे कि बाइनोमियल नोमेनक्लेचर करते कैसे हैं। बहुत ही सिंपल बेसिक रूल है। क्या है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, कि जो भी प्लांट होगा, जो भी एनिमल हो, अभी हम बात करेंगे प्लांट की, हम पढ़ रहे हैं आईसीबीएन, अब हम एनिमल की बात नहीं करेंगे, हम प्लांट की बात करेंगे। अब क्या है आईसीबीएन, कि जो भी प्लांट होगा उसका जो नोमेनक्लेचर होगा, नामकरण होगा, हमेशा दो वर्ड्सों में, उसका जो साइंटिफिक नेम होगा हमेशा टू वर्ड से मिलकर बनता है, ठीक है। पहला जो वर्ड होगा वो क्या होगा, नेम ऑफ जीनस होगा, वंश का नाम होगा। दूसरा नाम जो होगा उसकी जाति का नेम ऑफ स्पीसीज होगा। जैसे आपके सामने यहाँ पर कुछ रूल्स लिखे हैं, क्या मैंजीफेरा इंडिका है ना, Solanum tuberosum. According to binomial system कि नेम ऑफ एनी स्पीसीज और साइंटिफिक नेम और बायोलॉजिकल नेम जो होगा हमेशा दो शब्दों का होगा। पहला वर्ड जो होगा तो नेम ऑफ जीनस होगा, सेकंड वर्ड जो होगा नेम ऑफ स्पीसीज होगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो होता है जेनरिक नेम और दूसरा स्पेसिफिक, मतलब इसको हिंदी में कहते हैं वंश का नाम होगा और दूसरा नाम जो होगा किसका होगा, तो आंसर है जाति का। दूसरा क्या होगा, नेम ऑफ स्पीसीज जाति का, जेनरिक नेम और स्पेसिफिक नेम। जैसे आपके सामने एग्जाम्पल है सोलेनम ट्यूबरेसम, आपके सामने एक एग्जाम्पल है सोलेनम ट्यूबरेसम। तो सोलेनम ट्यूबरेसम में सोलेनम शब्द है, ये जीनस है, क्या है, वंश का नाम है, ठीक है। और ट्यूबरेसम क्या है, जाति है, स्पेसिफिक नाम है, ये क्या है, जाति है, जाति का नाम या स्पेसिफिक नाम। उसी प्रकार जैसे मेंजीफेरा इंडिका है तो फर्स्ट वर्ड क्या है, जेनरिक वर्ड नेम होता है, सेकंड या स्पेसिफिक नेम होता है। क्या बात समझ में आ गई? पहला रूल है कि पहला रूल तो यह है कि कोई भी साइंटिफिक नेम जो होगा तो पहला वर्ड जेनरिक होगा, दूसरा स्पेसिफिक, मतलब पहला वंश का नाम होता है हमेशा, दूसरा जाति का नाम होता है। चलिए दूसरा रूल क्या कहता है, दूसरा रूल कि भाई प्लांट और प्लांट का नोमेनक्लेचर के समय ऐसा नहीं होना चाहिए कि दोनों नेम सेम हो जाएं, कि नेम ऑफ जेनरिक और है ना ये सेम नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए मैंजीफेरा मैंजीफेरा, ऐसा रूल लागू नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? क्या बात समझ में आई आपको? टोटोनेम इसको कहते हैं कि जेनरिक नेम और स्पेसिफिक वर्ड सेम नहीं होना चाहिए, इसको बोलते हैं टोटोनेम्स, कि नाम की पुनरावृत्ति नहीं होना चाहिए। ऐसा ना हो कि मैंजीफेरा मैंजीफेरा, ये तो गलत हो गया। बात समझ में आई? बात समझना कि जब प्लांट का नोमेनक्लेचर करेंगे तो यहाँ पर नेम ऑफ जेनरिक वर्ड जो होगा और स्पेसिफिक वर्ड होगा, दोनों अक्षर का दोनों वर्ड एक जैसे नहीं हो सकते। लेकिन ये जब हम एनिमल का नोमेनक्लेचर करेंगे, एनिमल का, तब वहां पर टोटोनेम एक्सेप्टेड होते हैं। जैसे नाजा नाजा, ठीक है, Naja naja, Naja naja Indian black cobra का नाम है और ये एक्सेप्टेड है। देखो यहाँ पर दोनों वर्ड समान है। एनिमल के नोमेनक्लेचर के समय टोटोनेम्स वैलिड हो। टोटोनेम्स का मतलब होता है नेम का रिपीटेशन होना, दोनों वर्ड एक जैसे होना। प्लांट के नोमेनक्लेचर में ये एक्सेप्टेड नहीं होता, लेकिन एनिमल के नोमेनक्लेचर में एक्सेप्टेड होता है, ठीक है ना। जो Indian black cobra, Naja naja, Rattus rattus चूहा का नाम होता है, आपने देखा होगा, सेम है। तो एनिमल के नोमेनक्लेचर में दोनों वर्ड सेम हो सकते हैं, लेकिन प्लांट के नोमेनक्लेचर में दोनों वर्ड सेम नहीं हो सकते। क्या ये बात समझ में आ गई आपको? In plant nomenclature ICBN tautonyms are not valid but totonyms are valid in animal nomenclature. और एनिमल नोमेनक्लेचर किया जाता है अकॉर्डिंग टू ICZN। जैसे हम प्लांट का नोमेनक्लेचर करते हैं according to ICBN, international code of botanical nomenclature. Plant animal का करेंगे ICZN, international code of zoological nomenclature, international code of zoological nomenclature के अकॉर्डिंग किया जाता है। तो टोटोनेम्स का मतलब दोनों नेम सेम, The name is which is general name और स्पेसिफिक वर्ड सेम होना, उसको बोलता है टोटोनेम्स। तो भाई मैंजीफेरा मैंजीफेरा गलत हो जाएगा, लेकिन नाजा नाजा, देखो यहाँ पर Naja naja Indian cobra, Rattus rattus rat, ये दोनों क्या होते हैं, वैलिड। तो एनिमल का क्लासिफिकेशन करते समय, नोमेनक्लेचर करते समय ये टोटोनेम्स वैलिड होते हैं, लेकिन प्लांट के नोमेनक्लेचर में वैलिड नहीं होते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला है तीसरा, टाइप स्पीसीमेन, हर्बेरियम सीड जमा करना होती है हमको, है ना। क्या करना पड़ती है, एक तीसरा रूल है कि जो भी आप प्लांट एनिमल की प्लांट की डिस्कवरी करोगे, है ना, जैसे आपने बीएससी एग्रीकल्चर के अंदर किया होगा, ठीक है, एक हर्बेरियम सीड बनाई होगी आपने, खरपतवार जो वीड साइंस नाम का आपने टॉपिक जब पढ़ा होगा बीएससी एग्रीकल्चर के अंदर फर्स्ट सेकंड सेमेस्टर में वीड साइंस वाला, तो वहाँ पर आपने एक सीड बनाई होगी, बनाई थी क्या, जहाँ पर वीड को ड्राई करके चिपका के पेपर पर, है ना, कॉलेज में सबमिट किया होगा आपने, किया था क्या बीएससी एग्रीकल्चर के अंदर, हर्बेरियम सीड कहते हैं उसको हम, ठीक है, ठीक है। तो उसको हर्बेरियम सीड, ऐसे ही प्लांट के अंदर जो भी आप आइडेंटिफाई करते हैं उसकी एक सीड बनाकर, है ना, हर्बेरियम सीड कहते हैं, तो उस हर्बेरियम सीड को हमको जमा करनी होती है, एक तीसरा रूल है, ठीक है। अगला क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट, जब भी हम साइंटिफिक नेम लिखा जाता है तो जेनरिक वर्ड का जो है ना, जीनस का जो जेनरिक वर्ड होता है उसका पहला अक्षर हमेशा कैपिटल होगा, उसका पहला वर्ड हमेशा कैपिटल होगा, ये जो पहला वर्ड होगा हमेशा कैपिटल होता है, ठीक है। और है ना, स्पेसिफिक वर्ड का पहला वर्ड हमेशा स्मॉल लेटर होता है, ठीक है। ऐसे नहीं होगा कि मैंजीफेरा, मैंजीफेरा इंडिका ऐसा लिख दो, गलत है, है ना, ये गलत है। या फिर आप लिख दो मैंजीफेरा, है ना, इंडिका, ये भी गलत है, ठीक है, ये भी रॉन्ग है। या आप लिख दो मैंजीफेरा, ठीक है, मैंजीफेरा इंडिका, ये भी गलत है। आपको बस क्या याद रखना है, सारे कैपिटल भी नहीं लिखना, नहीं आप लिख दो मैंजीफेरा, है ना, ऐसे मैंजीफेरा, ठीक है, इंडिका, ऐसे लिख दो आप, है ना, ये भी गलत है। बस आपको क्या याद रखना है, ये चारों है ना गलत है। आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है कि जब भाई हम, है ना, जेनरिक वर्ड का पहला वर्ड जो होगा वो हमेशा कैपिटल लेटर होगा और ये स्मॉल होगा, बाकी सब स्मॉल स्मॉल लेके जाएंगे ना। The first letter of generic name जो शुड बी इन क्या है, तो आंसर कैपिटल लेटर, क्या है, कैपिटल लेटर, और जो है स्पेसिफिक वर्ड का पहला लेटर स्मॉल होगा। ये सारे जो है मैंने आपको बताए ये गलत होंगे लिखने के तरीके। अगला नोमेनक्लेचर क्या है, हाँ मोस्ट इंपोर्टेंट, जब आप इनको टाइप करते हो, जब हम थीसिस वगैरह लिखते हैं, टाइप करते हैं, तो इनको इटैलिक्स में लिखा जाता है या अंडरलाइन किया जाता है सेपरेटली, हाँ या ना, ऐसे ऐसे आपने देखा होगा मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है, ऐसे आपको सेपरेटली अंडरलाइन करना है। अगर आप हाथ से लिखोगे ना तो आपको सेपरेटली अंडरलाइन करना है, ऐसे मत कर देना एक ही लाइन से, है ना, एक सिंगल लाइन से अंडरलाइन करना गलत है। एक सिंगल लाइन से, है ना, ऐसे कर दो मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है, और एक लाइन खींच दी, ये गलत हो गया। अलग अलग लाइन के द्वारा अंडरलाइन किया जाता है। अगर आप हैंड रिटन हाथ से लिखते हैं, जब हम इसको टाइप करते हैं तो इनको थोड़ा तिरछी लिखा जाता है। आपने बुक्स के अंदर देखा होगा हमेशा इटैलिक्स में लिखे होते हैं। अब हम एग्रीकल्चर की बुक्स पढ़ते हैं तो साइंटिफिक नेम जो होता है आप देखते होंगे हमेशा इटैलिक्स में लिखा होता है, थोड़ा तिरछा होता है, हाँ या ना। तो जब हम फ्री हैंड टाइप करते हैं तो जेनरिक और स्पेसिफिक वर्ड को क्या करते हैं हम अंडरलाइन करते हैं सेपरेटली, अलग अलग लाइन से, है ना। ड्यूरिंग प्रिंटिंग जब प्रिंट करोगे तो आप क्या करोगे, इटैलिक्स करोगे, ठीक है। अब जिस साइंटिस्ट ने ये नाम दिया है, ठीक है, जैसे सपोज आप एक वैज्ञानिक और आपने साइंटिफिक नेम दिया है तो आपका जो नाम है ब्रैकेट में बाहर लिखा जाता है। जैसे मैंजीफेरा इंडिका, ठीक है, जैसे मैंजीफेरा इंडिका है ना, ये लीनियस ने दिया सपोज, है ना, लीनियस, तो लीनियस का नाम बाहर लिखा जाएगा ऐसे, वो ना तो है ना, ठीक है, जो जो लैंग्वेज ग्रीक वर्ड ना तो ग्रीक वर्ड में होता है, लैटिन भाषा होती है, वो सिंपल रोमन भाषा के अंदर वो नाम लिखा जाता है। Name of scientist who propose the nomenclature would be written in short, ठीक है, आफ्टर द स्पेसिफिक, शॉर्ट में बिल्कुल इस प्रकार से लिखा जाता है। देखो ये लिखा है मैंजीफेरा इंडिका और लिन, ये लिनियस ने दिया है। ये जो जेनरिक वर्ड और स्पेसिफिक वर्ड होते हैं ये हमेशा कैसे होते हैं, किस भाषा से, ग्रीक या लैटिन भाषा के होते हैं, इसलिए नाम कठिन होते हैं। अब ये हमेशा जेनरिक वर्ड जो भी साइंटिफिक नेम हमेशा ग्रीक वर्ड और लैंग्वेज है ना, ग्रीक लैंग्वेज और लैटिन लैंग्वेज से ही क्यों लिए जाते हैं, क्योंकि ये होती है डेड लैंग्वेजेस। ग्रीक भाषा और जो होती है लैटिन भाषा, दोनों एक प्रकार की मृत भाषाएं होती हैं, है ना, डेड लैंग्वेजेस होती हैं। तो इनमें क्या होता है, चेंजेस नहीं होते। इनका जब से ओरिजिन हुआ है इन भाषाओं में, इनमें कोई बदलाव नहीं होता। मतलब आज मैंजीफेरा इंडिका है ना, हज़ार साल बाद भी मैंजीफेरा इंडिका ही रहेगा इसका साइंटिफिक नेम, बदलेगा नहीं। लेकिन हिंदी इंग्लिश में क्या होता है, समय के साथ बदलाव होता है, ठीक है, दूसरी भाषाओं में तो बदल जाएगा, सौ साल बाद, हज़ार साल बाद ये नाम बदल जाएगा। इसलिए साइंटिफिक नोमेनक्लेचर के लिए जिस लैंग्वेज का यूज किया जाता है वो लैंग्वेज होती है या तो ग्रीक वर्ड या फिर लैटिन वर्ड, ठीक है ना। साइंटिस्ट का ग्रीक लैटिन नहीं रखते, उसका सिंपल रोमन में लिखा जाता है, ठीक है ना। और साइंटिस्ट का तो अंडरलाइन भी नहीं करेंगे, वो सिंपल रोमन लेटर में लिखा जाएगा, ठीक है। तो साइंटिफिक नेम जो है, मैंने बताया आपको, ग्रीक लैंग्वेज और लैटिन लैंग्वेज में लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि दोनों मृत भाषाएं होती है, डेड लैंग्वेजेस होती है, और डेड लैंग्वेजेस में कोई बदलाव नहीं होता समय के साथ, इसलिए इन लैंग्वेजेस का यूज किया जाता है। बताओ यहाँ तक क्लियर है? तो आई सी, अब देखो यहाँ पर दो अलग अलग फुल फॉर्म लिख गए ना, आई सी एन बी, अभी हमने पढ़ा आई सी बी एन, ये था इंटरनेशनल कोड ऑफ बॉटनिकल, लेकिन यहाँ पर लिखा I C N B, international code of nomenclature वो बैक्टीरिया। अगर बैक्टीरिया का नोमेनक्लेचर करना है तो किसके according, international code of nomenclature for bacteria. अगर वायरस का करना है तो international code of viral nomenclature, I C N B. क्या बात समझ में आ गई आपको? ठीक है, बात समझ में आई आपको ये सारी चीज़ की भाई बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है, क्या रूल्स होते हैं, बताओ। क्लियर है यहाँ तक? राहुल, प्रदीप, क्लियर है? ये आपको समझ आ रहा होगा कि कैसे हम बाइनोमियल नोमेनक्लेचर करते हैं, उसके क्या क्या रूल्स होते हैं, क्या क्या है ना, बात समझ में आ रही है आपको? ये कुछ बेसिक रूल्स हैं, ये हमको याद रखना है। अब भाई क्यों करते हैं, क्या सिग्निफिकेंस है हर चीज़ का, देखो पढ़ने का उद्देश्य क्या हमारा है ना, तो इस जो नोमेनक्लेचर क्यों करते हैं, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या उद्देश्य है। तो भाई देखो एक स्टैंडर्ड नेम हो जाएगा पूरी दुनिया में, हाँ या ना? नहीं, आप देखो आम, हमारे यहाँ आम कह रहे हैं, साउथ में और क्या कहते हैं, है ना भाई, भारत के अलग अलग हिस्सों में आम को ही है ना, लोकल लैंग्वेज में बहुत सारे नाम है, ऐसे तो नाम पूरी दुनिया में एक ही चीज़ के अलग अलग नाम हो जाएंगे। तो भाई पूरी दुनिया में एक स्टैंडर्ड नाम रहे, अगर मैंजीफेरा इंडिका तो वर्ल्ड में एक ही नाम चलेगा, ये आम का नाम है। तो एक है ना स्टैंडर्ड सेट हो गया कि साइंटिफिक नोमेनक्लेचर सिस्टम स्टैंडर्ड और यूनिवर्सल नेम्स, ठीक है, एक यूनिवर्सल पूरी दुनिया में एक्सेप्टेड है, सभी जगह हर देश के अंदर मैंजीफेरा इंडिका मैंजीफेरा इंडिका ही चलेगा, तो यूनिवर्सल नोमन एक पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, साइंटिफिक नोमेनक्लेचर मीनिंग of nomenclature indicates some information. Scientific nomenclature से एक प्लांट के बारे में कुछ जानकारी भी हमको मिल जाती है। जैसे यहाँ पर एक साइंटिफिक नेम लिखा है पायरस, है ना, मेलस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि एज ए मेलस का मतलब होता है कि जिसके अंदर क्या होता है, मैलिक एसिड प्रेजेंट है, ठीक है। साइंटिफिक नेम कभी-कभी हमको कुछ इंडिकेशन भी दे देता है कि जैसे मेलस लिखा है तो इसके साइंट मतलब क्या है, इसके अंदर मैलिक एसिड भी प्रेजेंट है, हाँ या ना। जैसे सोलानम ट्यूबरेसम, ठीक है, in this name the word tuberosum indicate the plant produce tubers, है ना भाई, ये पोटैटो का नाम है, ठीक है, और पोटैटो ट्यूबर क्रॉप है, तो ट्यूबरेसम हमको क्या दे इंडिकेशन दे रहा है, हमको इंडिकेशन दे रहा है कि एक प्रकार का ट्यूबर क्रॉप है। तो साइंटिफिक नेम जो होता है कभी कभी हमको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करता है उस प्लांट के बारे में। तीसरा, साइंटिफिक नोमेनक्लेचर है ना, आपस में प्लांट के बीच है ना एफिनिटीज भी दर्शाता है, आपस में जो संबंध है वो भी दर्शाता है। जैसे पोटैटो ब्रिंजल है, सोलेनम ट्यूबरेसम, सोलेनम मेलेंजोसा, तो हमें सोलेनम सोलेनम मतलब ये कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे से संबंध है, एक ही फैमिली के प्लांट है सोलेनेसी, तो भाई आपस में रिलेशन भी बताता है साइंटिफिक नेम, है ना, इससे हमको पता चलना चाहिए प्लांट इस फैमिली का है। तो थोड़ा अगर साइंटिफिक नेम मैच हो रहे हैं तो मतलब क्या है, कहीं ना कहीं हमको आपस में एक दूसरे के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। एक ही ये हो गया सिग्निफिकेंस। तीसरा, generic name of the both plants are, देखो यहाँ पर लिखा है सेम है, तो मतलब दोनों क्या है, सेम जीनस के प्लांट है। बताओ क्लियर है यहाँ तक?
यहाँ तक क्लियर है। ये आज अपना पहला लेक्चर था, कल से अपन है ना धीरे धीरे टाइम बढ़ाते हैं और जैसे बच्चे आ जाएंगे, ठीक है, तो अपन आगे स्टार्ट करते हैं। तो ये तुमको अपन ने टैक्सोनॉमी के बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में, नोमेनक्लेचर के बारे में जानकारी जो अपन ने पढ़ी, ये आपको अच्छे से समझ में आई, हाँ या ना? देखो बायोलॉजी बहुत ही सरल है और मैं आपको ऐसी बायोलॉजी पढ़ाऊंगा कि आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, इस बात की गारंटी है। एक भी क्वेश्चन ना तो एग्जाम में बाहर जाएगा, कैसा ही सामने वाला पेपर बना दे, और एक भी तुम्हारा गलत नहीं होगा जो मैं पढ़ा रहा हूँ जी, ठीक है ना। इतना आपको विस्तृत तरीके, बहुत ही शानदार तरीके से कंटेंट मिलेगा कि आपका सामने वाला कैसा ही पेपर बना दे, आपका एक भी क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन आएंगे BOTANY से, बीस आएंगे जूलो से, चालीस के चालीस सही हो जाएंगे अगर आपने प्रॉपर पढ़ लिया तो, ठीक है। बिल्कुल करा देंगे ना प्रीवियस ईयर के पेपर भी, बिल्कुल। तो ये समझ में आया तुमको आज का जो लेक्चर है, ये समझ में आया? बताओ, समझ में आया ना? चलिए फिर है ना, कल आगे फिर हम बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, प्लांट क्लासिफिकेशन के बारे में देखेंगे, आगे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है ना। ये थोड़ा बेसिक चीज़ है, जब तक हम बेसिक नहीं पढ़ते ना किसी सब्जेक्ट के बारे में, अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया तो बेसिक चीज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी होती है। कोई भी सब्जेक्ट में पकड़ बनाने के लिए उसकी बेसिक चीज़ें हमको पता होना चाहिए, तब हमको आगे बढ़ना चाहिए। अगर हम बेसिक पता नहीं करें, सीधा पढ़ना बैठ गए हैं ना, तो क्वेश्चन बेसिक से भी आता है कभी कि वो रिलेट करता है। अगर हमको बेसिक चीज़ें पता है तो हम क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर पाते हैं, बहुत ही ईजी तरीके से, ठीक है। हाँ, इस क्लास का नोट्स जो पीडीएफ है, ये वाली जो, जो पढ़ रहे हैं, ये आपको मिल जाएगी, बस डाउनलोड नहीं होगी पीडीएफ, है ना, ठीक है। ये जो क्लास की पीडीएफ है ये आपको मिल जाएगी, बस ये डाउनलोड नहीं होती ना कोई भी पीडीएफ। यही पीडीएफ जो पढ़ रहे हैं अपन, यही आपको मिल जाएगी नोट्स बनाने के लिए, ठीक है ना।